प्रणाम बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, कहानियां किसको अच्छी नहीं लगती? और तो और जब हम कोई गलती कर देते हैं और सच बोलने से डरते हैं तो हम अपनी माताजी को, पिताजी को, अध्यापिका को बड़ी-बड़ी कहानियां सुनानी शुरू कर देते हैं। पहले ये हुआ, फिर ये हुआ, उसके कारण ये हुआ और ये गड़बड़ हो गई, है ना? बच्चों, आज की कक्षा में हम सीखेंगे कहानी लेखन, स्टोरी राइटिंग। लेकिन यह कहानियां हम सच छुपाने के लिए नहीं सीख रहे हैं, यह कहानियां सीख रहे हैं हम अपने अंदर के कहानीकार को और उभारने के लिए। बच्चों, हर कहानी जो आपने आज तक पढ़ी होगी उसके कोई ना कोई शिक्षा होगी। तो शिक्षा कहानी का एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है। हमने पिछले कक्षा में अनुच्छेद लेखन में कुछ नियम पढ़े थे, उनमें से कुछ नियम यहाँ भी लागू होते हैं और वो क्या हैं? पहले तो हमारी भाषा कैसी होनी चाहिए? स्पष्ट होनी चाहिए एवं शुद्ध होनी चाहिए। दूसरा, हम जो वाक्यों का प्रयोग कर रहे हैं कहानी लिखने के लिए वो कैसे होने चाहिए? संबंधित होने चाहिए, क्योंकि कहानी लेखन भी एक शब्द सीमा के अंदर होता है, इसीलिए हमें अपने विचारों को संक्षेप में कहना चाहिए और उन्हें प्रभावपूर्ण रखना चाहिए। और सबसे जरूरी बात, आपकी कहानी में शिक्षा अवश्य होनी चाहिए। तो बच्चों, आइए आपकी पुस्तक में दिए हुए पहले उदाहरण को पढ़ते हैं। एकता में बल। किसी गांव में एक किसान रहता था। उसके चार पुत्र थे। चारों हमेशा आपस में झगड़ा किया करते थे। किसान ने उन्हें समझाने का बहुत प्रयास किया, लेकिन पुत्रों ने उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया। किसान उनके व्यवहार से दुखी रहता था। एक बार किसान बीमार हो गया। उसने अपने चारों पुत्रों को बुलाया और उनसे कुछ लकड़ियां लाने को कहा। चारों बेटे लकड़ी लेकर आए तो किसान ने बड़े बेटे से लकड़ियों को एक साथ बांधकर गट्ठर बनाने को कहा। फिर सभी से गट्ठर को तोड़ने को कहा तो कोई भी उस गट्ठर को तोड़ न सका। अब किसान ने गट्ठर खोलकर एक-एक लकड़ी सभी को देते हुए तोड़ने को कहा। सभी ने बड़ी आसानी से अपनी लकड़ी तोड़ दी।
अब किसान ने पुत्रों को समझाते हुए कहा कि यदि सब गट्ठर की भांति आपस में मिलकर रहोगे तो तुम्हें कोई हानि नहीं पहुंचा सकता है, किंतु यदि लकड़ी की तरह अलग-अलग रहोगे, आपस में झगड़ते रहोगे तो कोई भी तुम्हें नुकसान पहुंचा सकता है। किसान की बात पुत्रों को समझ में आ गई तथा वे आपस में मिलजुल कर रहने लगे। शिक्षा एकता में बल होता है। तो बच्चों, आपने देखा किस प्रकार कितने अच्छे तरीके से विचारों को प्रकट किया गया है, वाक्यों को संबंधित रखा गया है, छोटा रखा गया है, संक्षिप्त रखा गया है। तो बच्चों, आशा करते हैं आपको कहानी-लेखन अच्छे से समझ आया होगा। इसी प्रकार आपकी पुस्तक में अन्य कुछ कहानियां भी दी गई हैं, उन्हें अवश्य पढ़िएगा और फिर दिए गए अभ्यास को करिएगा। धन्यवाद।